नमस्ते, आप देख रहे हैं गार्डनर दोस्त। आज आपको बताएँगे लौंग कैसे लगा सकते हैं, वो भी गमला में कैसे लगा सकते हैं और इसका बड़ा प्लांट आप कैसे कर सकते हैं, ये देख सकते हैं। मैं जो लौंग लाया हूँ, ये बाज़ार से लाया हूँ, ये मैं पाँच रुपये का लौंग से लौंग का प्लांट ग्रो करूँगा और इसे कैसे ग्रो करूँगा सारा चीज़ के बारे में फुल डिटेल बताएँगे। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। देखिए ये कितना सुंदर लौंग का प्लांट है और लौंग का प्लांट आप कहीं भी किसी भी नर्सरी में आपको आराम से मिल जाएगा और ए टू जेड जानकारी आपको बताएँगे गमला में आप कैसे लगा सकते हैं। ऐसे तो मैं ज़मीन पे लगाऊँगा, इसलिए लगाऊँगा क्योंकि ये छः सात साल लगा देते हैं फल देने में। अगर इसे एयर लेयरिंग या एयर बडिंग से बीज वाला ये प्लांट होगा या एयर लेयरिंग वाला होगा तो ठीक है, लेकिन जो भी हो आजकल तो कम ही ऊंचाई वाला प्लांट आया है, मतलब गमला वाला भी आने लगा है। इसे लगाने के लिए पहले इसका मिट्टी निकाल लेना होगा, जहाँ लगाना होगा वहाँ मिट्टी खन लेना होगा और मिट्टी जैसे ही खन लीजिएगा उसके बाद आप देखिएगा जो वहाँ मिट्टी अच्छी तरह से खन के उसमें वर्मी कंपोस्ट भर दे। कैसा भी जगह हो वो उसमें वर्मी कंपोस्ट चाहिए पचहत्तर परसेंट अगर मिट्टी और पच्चीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट का रेशियो रहना चाहिए। और मिट्टी में आप जो भी गमला या कोई चीज़ लगाएँ वो थोड़ा बड़ा हो, कंटेनर में लगाए, छः सात साल अगर इसका प्लांट लगाने में आपको लग जाएगा। और ये रेड वाला मिट्टी आप नहीं इससे हटा सकते हैं क्योंकि रेड वाला मिट्टी में पानी सोखने की क्षमता बहुत कम रहती है, मतलब पूरा पानी सोख के नीचे कर देता है, जिससे यह प्लांट और भी अच्छा तरह से ग्रो करेगा। इसका पत्ता अगर आप क्रश करके आप तोड़िएगा और क्रश करके सूंघिएगा तो आपका इतना अच्छा गमक आएगा जो आप जान के भी चौंक जाइएगा जो ये कितना सुंदर इसका गमक है। और ये देख सकते हैं इसका प्लांट, ये प्लांट आपको कोई भी नर्सरी में सौ या डेढ़ सौ रुपये मिलेगा, सौ रुपये तो आराम से मिल जाएगा। और इसमें लौंग का प्लांट यही रहता है और ये फलते फलते छः सात साल आराम से लग जाता है। तो आप ये ध्यान दीजिएगा जो छः सात साल जहाँ आप अगर ज़मीन पे लगा रहे हैं, अगर गमला में लगा रहे हैं तो थोड़ा बड़ा ड्राम होना चाहिए जिसमें आराम से ये प्लांट ग्रो कर जाए। और इसे धूप की बात करें तो धूप आप पूरा दिन का उतना ही रहना चाहिए जिसमें ये सरवाइव कर जाए। इसके चारों तरफ जो भी जंगल है वो सब हटा दीजिएगा और जिससे ये प्लांट आराम से ग्रो कर जाए। और इसका सबसे खासियत एक बात है जो ये प्लांट लगाने में आपको कोई भी आसानी होता है। और इसमें मिट्टी आपका वर्मी कंपोस्ट देते रहिए, हर एक साल एक के जी के हिसाब से वर्मी कंपोस्ट देते रहिएगा और पानी देते रहिएगा। छः सात साल अगर आपका गमला में अगर छः सात साल आप बचा लिए तो आराम से ये फल देना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि ये कर्नाटक केरल इधर साइड होता है। और इसे एक ख़ास बात है जो आप जो भी प्लांट लगा रहे हैं उसके नीचे ही इसका प्लांट लगाएँ और इससे अच्छी तरह से आप लगा लीजिए। और वो लौंग जो मैं बताया था, वो लौंग से आप ये नहीं ग्रो कर सकते हैं। लौंग का हरा वाला अलग आता है, वो कली रहता है, कली से आप कभी प्लांट होते नहीं देखा होगा। या आजकल नया फिर नियम आया है जो कली से प्लांट लोग बना देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। कली से आप प्लांट नहीं बना सकते। इसका बीज आता है, जो कि बीज आपको वहीं से अगर केरल कर्नाटक से आप ले सकते हैं, मसाला अनुसंधान से मंगवा सकते हैं तो वहाँ से मंगवा लीजिए, उससे आप प्लांट ग्रो कर सकते हैं। वहाँ हाइब्रिड एक तैयार किया गया है जो जिसका हाइट थोड़ा रहता है, ऐसे तो इसका प्लांट का हाइट तीस फीट चालीस फीट चला जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर आप छोटा वाला लगा दीजिएगा जो होता है उससे आप ग्रो करवा सकते हैं। ये देखिए लौंग, ये लौंग से आप नहीं ग्रो कर सकते, ये सफाई कली होता है और इसमें वो नहीं होता है। इसके बाद वो ये बीज के रूप में फूल बद, ये कली हुआ, इसके बाद फूल जो आएगा, उसके बाद जब ये फल बनेगा तब जाके ये प्लांट ग्रो होने वाला रहेगा, तब जाके प्लांट ग्रो हो पाएगा, नहीं तो ऐसे नहीं प्लांट ग्रो हो। गमला में लगाए तो पच्चीस इंच वाला गमला में लगाएँ और छोटा वाला गमला में नहीं लगाएँ, जिससे ये होता है ये प्लांट अच्छा से ग्रो कर जाएगा। और इसमें बराबर वर्मी कंपोस्ट कोई कोई खाद सीवीड का खाद देते रहें, सबसे ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट।